हेलो दोस्तों जब भगवान का घर में वास होता है तो मिलते हैं यह 11 संकेत दोस्तों अगर हर सुभर आपको यह संकेत मिलते हैं तो आप समझ ले कि आपकी घर में इश्वर का वास हो चुका है वह क्या है संकेत आज हम इसे पर बात करेंगे भगवान कुश कुश करने के लिए लोग बहुत सारी पूजा पाट और रत करते हैं भगवान के आगी सुभर शाम दीपक जलाने से लेकर भोग भी लगाते हैं ताकि भगवान की कुश करपा उन पर बनी रहे और उन्हें जीवन में किसी भी तरह की समस्या का सामना ना करना पड़े यह तो हम सभी जानते हैं कि भगवान की पूजा और अजना करने से वह हमसे प्रसन होते हैं पर क्या आप जानते हैं कि वह हमें इस बात का संकेत भी देते हैं आईए जानते हैं इन संकेतों के बारे में जो आपको यह बताते हैं कि भगवान की विशेश के पाव आप पढ़ है दोस्तो जब आप पुजा पाट करते हैं तो इश्वर का वास आपकी घर में होता ही होता है चाहे वह प्रत्रक्ष रूप में हो या फिर आप प्रत्रक्ष रूप में वह जब घर में वास करते हैं तो आपको महसूस हो ही जाता है कई बार आप उन्हें देख भी पाते होंगे कई बार ऐसा होता है इभवान तो आपके घर में वास करते हैं लेकिन आपकी कुछ गल्तियों से लौट जाते हैं आपकी कुछ कर्मों से वो लौट जाते हैं क्योंकि उस समय अक्सर लोग यह गल्ती करते हैं वह कभी पूजा पाट करते हैं और फिर छोर देते हैं, फिर कुछ दिन बाद पूजा करते हैं, उसे छोर देते हैं, तो यह सब सही नहीं होता, इससे इश्वर चले जाते हैं, यह आपको कभी नहीं करना चाहिए. बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जिनके घर में इश्वर कवास करते हैं देकिन उन्हें स्वैम इस बात का पता नहीं होता और वह स्वैम उनका अपमान करके उन्हें वापस भेज देते हैं यह कहकर कि मैं इश्वर की पुजा तो रोज करता हूं लेकिन तब भी इश्वर मुझे क्यों नहीं देखते हैं तो आपको यह सब कृत आपकी इश्वर को रुष्ट कर देते हैं तो इसलिए आपको आज हम वह संकेत इस वीडियो में विस्तार से बताएंगे जिससे आप स्वय जान पाएंगे कि इश्वर आपके घर में आ चुके हैं तो आएए जानते हैं उन संकेतों के बारे में जब आप सो रहे होते हैं और ब्रह्मोरत में उठ जाते हैं हर रोज आपकी लीन इसी समय खुल जाती है साथ ही जदि ब्रह्मूरत में ऐसा कोई सपना दिखाए दे जैसे कि मंदिर में आप पूजा कर रहे हैं मंत्रों का जाप कर रहे हैं तो ब्रह्मूरत में देखे गए ऐसे सपने भी इस बात का संकेत होते हैं कि इश्वर आपके भर में है ज़िए आपको ब्रह मूरत में ही शंग की आवाज सुनाई देती है, मंत्रों की आवाज सुनाई देती है घंटियों की आवाज या कोई नाम जैसे की कोई आपसे राम राम कह रहा है ऐसी आवाजे अगर आपको सुनाई देती है तो यह दूसरा संकेथ है जिसे एक पता चलता है कि भगवान आपके घर में आ गये हैं जब भी आप सुबर-सुबर नहाद होकर तैयार होते हैं तब आपको एक अलग सी सुगंध आती है यह एक अजीब सी सुगंध होती है जो आपके घर में किसी को नहीं आती किवर आपको महसूस होती है जा ना तो किसी इत्र की सुगंध होती है ना ही अनकिसी अगरवत्ती या अनकिसी चीज की बस आपको यह अजीब सी महक आती है यह सुगंध आपके मंदिर घर में से आती है अब वह घर में जिस जगह होगा वही आपको या महक आती है और जितना आप अपने घर के मंदिर के पास जाते हैं उतनी आपको महर ज़ादा आती है दोस्तो या महर देवी देपताओं की होती है जिससे आपको पता चलता है कि इश्वर आपके घर में वास कर चुके हैं अब जो नकरात्मक उर्जा होती है जब इनका घर में आगमन होता है तो आपको घर के भीतर दुर्गन्द आने लगती है देकिन जब इश्र कवास होता है चकरात्मक उर्जा का प्रवेश होता है तो आपको सुगन्धा आने लगती है यह महाख बहुत ही अच्छी होती है प्यारी सी होती है मीठी सी होती है जो आपका मन पूरी तरव मुह लेती है जब भी आप पूजा पर्ट करने जाते हैं तब उसे समय यदि कोई जीव यानि की कुट्ता, बिल्ली, गाय या फिल अनकोई वैक्ति, भिक्छू आपके द्वार पर आ जाता है और यह आपके साथ हफ्ते में 3-4 बार लगातार हो रहा है कि आपके पूजा करते समय में वह आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि इश्वर आपके घर में दस्तक दे रहे हैं, उनका आगमन हो रहा है क्योंकि जो गाय होती है वह भी माता का स्वरूप है, कुत्ता भी हैरव बावा का प्रतीख माना जाता है जब कोई आचक आता है तो अभी इश्वर के किसी ना किसी रूप में आ रहा है तो हमें कभी भी उन्हें भगाना नहीं चाहिए, बलकि उन्हें संतुष्ट करना चाहिए, अर्थात उन्हें भोजन करवाना चाहिए, उन्हें सम्मान देना चाहिए पैसे का या अन किसी चीज का दान करना अलग बात है लेकिन सबसे बड़ा दान भोजन का पानी का माना जाता है अगर आपको रात में नीन के दोरान बारबर सपने आते हैं और सपनों में मंदिर भगवान की मुर्ती या फोटो दिखाई देती है तो इसका मतलब है कि आप प्रभवान की किर्पा बनी हुई है कई बार ऐसा होता है कि आप किसी चीज को लेने के लिए आगे बढ़ते हैं लेकिन लेते वग आगे मन में उसे लेकर कुछ संसय आ जाता है सब कुछ ठीक होने के बाद भी कुछ ऐसा लगता है कि हमें उस मैसले को लेने जिम्मन रोग रहा है इसका मतलब यह माना जाता है कि आपके साथ किसी देवे शक्ति का अश्रवात है जिन लोगों पर भगवान की किर्पा होती है वह अमीर हो या गरीब उन्हें हर जगह सम्वान मिलता है अगर किसी को कम मेनत करने पर ही सफलता हांसिल होती है तो यह भगवान की ही कृपा की निशानी है भगवान उन्हें हर परिशानियों से बचा लेते हैं जिन लोगों से भगवान खुश रहते हैं वो हर परिस्तिती में खुश रहते हैं उनके जीवन में भले ही कितने दुख क्यों न हो वे हमेशा खुश ही रहते हैं उन्हें कभी भी किसी भी परशानियों से डर नहीं लगता, वो हर मुसीवत को आसानी से पार कर लेते हैं उल्लू देखना है शूब, हिंदु धर्म में उल्लू को काफी एहम धर्जा दिया गया है उल्लू को मातलक्ष्मी का बहान माना जाता है लिहाजा यदि आपको कहीं उल्लू दिखाई दे तो यह एक बेहदी शुप संकेत माना जाता है किसी जगह अचानक उल्लू दिख जाए तो समझ लीजे कि जल्द ही मालक्ष्मी आपके घर में पधारने वाली है खान पान में आने लगता है बदलाओ मालक्ष्मी जिस घर में भी आती है उस घर में लोगों के खान पान की आदत बदलने लगती है कहा जाता है कि ऐसे घरों में लोगों को भूप कम लगती है खास बात यह है कि ऐसे लोगों को कम खाना भी परियाक्त लगने लगता है इसके अलावा ऐसे घरों के लोग नशा और मानसाहार से भी दूरी बनाने लगते हैं धन की देवी मालक्षमी को साफ सफाई बहुत पसंद है जिन घरों में साफ सफाई होती है मातालक्षमी उसी घर में बास करती है इसके अलावा मालक्षमी को सफाई में इस्तमाल की जाने वाली जारू भी बहुत प्रिये होती है कहा जाता है कि सुभा के समय कहीं जाते हुए यदि आपको कोई घर के बाहर जारू लगाता हुआ दिखाई दे तो यह बहुत ही शुब संकेत होता है शंग की आवाज देती है शुब संकेत हिंदु धर्म में शंग को एक अहम अस्थान दिया गया है इतना ही नहीं शंग की आवाज भी काफी शुब मानी जाती है इसलिए किसी भी शुब अफसर पर होने वाली पुजा पाठ में शंग बजाए जाता है यदि सुभा उटने के बाद आपको शंग की आवाज सुनाई दे तो यह एक शुब संकेत होता है माना जाता है कि सुवह उतने के बाद श्रंग की आवाज सुनाई देना आपके घर में मालक्ष्मी के आगमन का संकेत देते हैं यदि आपको लगतार तीन दिनों तक घर से निकलते समय नीलकंट पच्छी दिखाई दे तो समझ जाईए ये भगवान ने आपकी सुन ली है या किसी दिन सफेद गाय आपके घर के सामने आगर अपने बच्छी को दूद पिलाएं तो यह देवी देताओं की आपको क्रिपा होने का साफ इशारा है यह बताता है कि आपकी पूजा प्रार्थना सफल हो रही है और आपके जीवन की सारी समस्याएं दूर होने लगी है ख़गवान आपके सारे कश्ट और बुरे दिन खत्म करने वाले हैं यदि घर के मुख द्वार के आसपास चिरिया घोसला बना ले तो यह बहुत ही शुप संकेत होता है यह इस बात का प्रामान है कि आपकी पूजा सफल हो गई है चिरिया और उनके बच्चों को गलती से भी ना सताएं बलकि उनके लिए दाना पानी रखे यदि पूजा करते समय आप इतने भावपुन हो जाएं कि आपकी आँखों से आसु निकलने लगे तो यह इस बात का सुनकेत है कि इश्वर ने आपके मन की पुकार सुन ली है आप सुबब पूजा करने के बाद घर से बाहर जाएं तो कहीं आपको बंदरों का जून दिख जाएं तो यह भी बताता है कि आपकी पूजा शिद होने वाली है आपकर भगवान महरवान है कोशिश करें कि उन बंदरों को भोजन दे जदि आपके घर में बिना किसी गरवत्ती रूम में स्प्डे या आठिफिशल फेंग्रेंस के इस्तमाल के भी घर में खुशबू और ताजगी महसूस हो तेह समझ ले कि आपकर इश्वर की क्रेपा ह साथ ही जल्द जल्द आपके दिन फिरने वाले हैं पूजा के दोरान घर में किसी अतिति का आना भी भगवान की किरपा का संकेत है यदि अतिति कोई तोफ़ा भी ले कर आए तो यह साप इसारा है कि भगवान ने आपके पूजा सुईकार करनी है यदि पूजा के समझ जल करें दिन दूर होने वाने हैं अगर अक्सर आपकी नीन सुभर तीन बज़े से साड़े पांच बज़े के बीच यानि कि ब्रह्म मूरत में खुले तीहवे इश्वर का संकेत है अगवान आपकी भक्ति से प्रसन है जिस व्यक्ति की नीद अचानक से बार बार रात के नौ आती है ऐसे में आपका बार बार तीन बज़े के बाद कुछना काम्याब होने का संकेत है वही रात के तीन बज़े के बाद देवी देवताओं से मांगा हुआ वर्दान कभी खाली नहीं जाता है इश्वर आपकी प्रातना अवश सुनते हैं अगर आपको आपके सपनों मे उचे उचे परवत दिखाई देते हैं और वहां से बहता हुआ जर्ना आपको दिखाई देता है और इस जल को आप पी लेते हैं तो निश्चित तोर पर आपको काम्यावी अवश्च प्राप्त होती है अगर आप अपने शिक्षा का सही प्रयोग करके उसे परिवार चला पा रहे हैं तो यह इस श्वरिय किर्पा सही संबब है दुरिया में तमाम ऐसे लोग हैं जो शिक्षित होने के बावजूद शिक्षा का सही प्रयोग नहीं कर पाते जिन लोगों की सेहत अच्छी रहती है उन पर भी पर्मेश्वर की विशेश किर्पा है शेहत कराब होने से सिर्फ आपके शरीर पर ही असर नहीं पड़ता बल्कि काफी आर्थिक नुकसान भी होता है इसलिए निरोगी काया प्राप्ट किये लोगों को खुद को भागवान मानना चाहिए ज़िए आपको जीवन में स्योग जीवन साथ ही मिला है तो यह अभी पर्मेश्वर की किर्पा से ही संभव है एक अच्छा जीवन साथ ही आपके पूरी जीवन को खुशार बना सकता है देकिन अगर जीवन साथ ही खराब मिल जाए तो पूरी लाइफ जगरे और कलेश के बीच गुजरती है अगर किसी व्यक्ति की संतान आग्यकारी है तो यह भी पर्मेश्वर की ही किर्पा है बरना आज की युग में ज्यादा तर लोग अपनी संतान की वज़ा से ही दुखी है चही गलत के बीच अंतर करने की छमता जिन लोगों के पास है उन पर उनके इश्ट देव का असिरवाद होता है हरवान के दर्शन सपने में करने वाले लोगों पर ही देवी देवताओं की खिर्पा होती है वरना पर्मिश्वर को देख पाना हर किसी के लिए संभव नहीं होता जिस व्यक्ति का क्रोध परवर्ष है जिसका मन शांत रहता है जो हर प्रिस्थिती में समान होकर निपटना जानता है ऐसे लोगों उपर इश्वर का हाथ होता है तब ही यह संभव हो पाता है धगवान हमें अपने वास्तविक रूप में दिखाई नहीं देते लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिने भगवान के तुल माना जाता है इनमें माता-पिता, गुरु या ब्रामन है इनमें से कोई भी व्यक्ति पुजा के दोरान आपके घर में प्रवेश करता है या बहुत शुब माना जाता है आपको उन्हें घर से खाली हाथ नहीं लोटाना चाहिए पुजा के दोरान अगर भगवान की मुर्ति या प्रतीमा से कोई फूल या माला आपके पास गिर जाए तो यह बहुत ही शुब संकेत है इससे पता चलता है कि भगवान की किर्पा आपको बनी हुई है और आपकी मिनो कामना चल्द ही पूरी होने वाली है दोस्तों वीडियो पसंद लाई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, एंट कर्मेंट जरूर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइक और प्रिस करना ना भूले फिर मिलेए अगले वीडियो में तब तक के लिए चैस रुकिशना